Morning kids, welcome to EVS class. So today we are going to start our new chapter Teeth and Tongue that is chapter 9. Teeth and tongue अगर ये नहीं होंगे तो क्या होगा? सोचा है आपने कभी? अगर टीथ मान लो आपके दांत दांत ही नहीं हो तो फिर क्या होगा? टंग नहीं होगी तो फिर क्या होगा? सोचा है कभी? और अगर ये <clears throat> खराब हो गए तो फिर क्या होगा? तो हमें इसका ध्यान रखना है, हमारे टीथ का भी और हमारे टंग का भी। Now name this oral hygiene products. अब ओरल हाइजीन में मतलब बेटा, ओरल हाइजीन मीन्स आप अपने मुंह का ध्यान कैसे रखते हो। हाइजीन मतलब उसको अच्छे से रखना, ध्यान रखना। तो हम क्या ये सारी चीज़ें यूज़ करते हैं क्या? हम हमारे ओरल हाइजीन के लिए, हमारे मुंह को साफ रखने के लिए, उसका ध्यान रखने के लिए हम ये सारी चीज़ें यूज़ करते हैं। अच्छा, सुबह हम ब्रश करते हैं क्या? बिल्कुल करते हैं। तो ये है हमारा पेस्ट, ये है हमारा ब्रश और ये है हमारा माउथ फ्रेशनर, ठीक है। तो हम इसका यूज़ करते हैं हमारे मुंह को अच्छा रखने के लिए, हाइजीन, हाइजीनिक रखने के लिए, ठीक है। करते हो आप लोग ब्रश वगैरह यूज़ करते हो? ऑब्वियसली बात है, करते होंगे ना। Yes, it's a good habit. और ब्रश हमें ट्वाइस इन अ डे, एक बार मॉर्निंग और एक बार नाइट, हमें two times twice in a day brush का यूज़ करना चाहिए, ठीक है।
तो अभी तक आपने सोच लिया होगा कि टीथ और टंग हमारे लिए कितने इंपॉर्टेंट हैं, है ना इंपॉर्टेंट? अगर टीथ नहीं होंगे तो हम खाएंगे कैसे और बोलेंगे कैसे? हम नहीं बोल पाएंगे। टंग भी नहीं होगी तो हम नहीं बोल पाएंगे, हम कुछ खा नहीं पाएंगे, टेस्ट नहीं कर पाएंगे। हमारा फेस, अगर दांत नहीं हो तो हमारे फेस का शेप समझ में नहीं आएगा कि क्या है। तो इसलिए टीथ होना और टंग दोनों ही बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और हमें इसका ध्यान भी रखना चाहिए।
ये हेल्दी रहें, ठीक है। सेट्स ऑफ टीथ, अब कितने दांत होते हैं आप, आप लोगों के कितने दांत हैं पता है आपको? कितने दांत हैं काउंट करके बताइए कितने हैं। ओके, काउंट करो आप। Everyone has two sets of teeth. दो होते हैं, एक अपर साइड में और एक लोअर साइड में। दिखाई दे रहा है आपको पिक्चर में? ये एक ऊपर की साइड और एक ये नीचे की साइड। ओके, ये किसी बच्चे का है और ये किसी अडल्ट, बड़े व्यक्ति, बड़े इंसान का है, ठीक है। तो एक सेट ऊपर की साइड होता है और एक साइड नीचे की साइड होता है, ठीक है। New born baby has no teeth. अच्छा, न्यू बॉर्न बेबी होता है उसके दांत होते हैं क्या? होते हैं, देखना होते हैं या नहीं होते हैं। A baby cuts his or her first tooth at about six month.
तो बेबी के जो पहले दांत होते हैं, फर्स्ट टूथ, पहला दांत, वो कब आता है? फर्स्ट टूथ यानी कि पहला दांत कब आएगा? एक ही आएगा पहला दांत, वो आएगा सिक्स मंथ में। जब वो सिक्स मंथ का हो जाएगा तब आएगा। Most children have their first set of teeth by the age of three years. The first set of teeth is called the primary teeth और मिल्क टीथ। ओके, तो जो बेटा हम बोलते हैं ना कि अभी दूध के दांत हैं, ऐसा सुना होगा आप लोगों ने, आप लोग भी बोलते हो, तो वो कौन से दांत होते हैं? वो प्राइमरी टीथ होते हैं। यानी कि जब बेबी बॉर्न होता है, जन्म लेता है वो, तो उसके बाद उसके सिक्स मंथ में जब उसके दांत आना शुरू होते हैं, सिक्स नाइन्थ टेंथ ऐसे महीनों में जब उसके दांत आते हैं, तो उसका फर्स्ट टीथ रहता है ना, पहला दांत रहता है, तो उस टाइम उस वाले दांत को हम क्या बोलते हैं? Primary teeth. There are twenty milk teeth, दूध के दांत फिर से आ गया देखो, मिल्क टीथ, तो वो कितने होते हैं? ट्वेंटी होते हैं। When a child is about five years of age, the milk teeth begin to fall. Permanent teeth take place of the primary teeth. जब पाँच साल के हम हो जाते हैं, अच्छा आप अभी कितने साल के हो? पाँच साल से बड़े हो ना आप लोग? क्या एज है आप लोगों की बताओ? ठीक है, मम्मा को बताइएगा, ठीक है। तो जब पाँच साल के हम हो जाते हैं तो हमारे जो मिल्क टीथ रहते हैं वो चले जाते हैं, यानी कि टूट जाते हैं, और फिर कौन से टीथ आते हैं? परमानेंट टीथ आते हैं। Take the place of the primary teeth, तो परमानेंट टीथ आ जाते हैं। By about thirteen years of age most child, तो थर्टीन ईयर्स के जब आप होगे तो आपके परमानेंट टीथ आ जाएंगे, ठीक है। Children have twenty eight permanent teeth, और जो बच्चे होते हैं उनके ट्वेंटी एट परमानेंट टीथ हो जाते हैं, यानी कि अब ये नहीं टूटेंगे, परमानेंट हो गए हैं। Four more teeth called wisdom teeth, अब हम ये भी बोलते हैं ना, हम उसको क्या बोलते हैं बेटा? विजडम टीथ, अक्ल दाढ़ जिसको हम बोलते हैं ना, वो होते हैं wisdom teeth. Emerge at the back of the mouth, they complete the set of thirty two permanent teeth, और इसको लेकर के हमारे परमानेंट टीथ जो हैं वो थर्टी टू हो जाते हैं। There are sixteen teeth in the upper jaw, ऊपर जॉ यानी कि ये जो जॉ होता है इसको बोलते हैं हम जबड़ा, ठीक है, जॉ। तो ऊपर की साइड कितने हो गए हमारे पास? सिक्सटीन हो गए, और नीचे की साइड कितने हो गए? सिक्सटीन हो गए। तो सिक्सटीन सिक्सटीन कितने हो गए? थर्टी टू। तो इसलिए हमारे परमानेंट टीथ कितने हो जाते हैं? थर्टी टू, ठीक है। तो हमारे सेट्स ऑफ टीथ कितने होते हैं? दो होते हैं, ठीक है। एक बार तो वो पूरे ख़त्म हो जाते हैं जो मिल्क टीथ रहता है, फिर उसके बाद आते हैं परमानेंट टीथ। तो इस तरह से हमारे दो सेट्स होते हैं, everyone has two sets of teeth, ठीक है। अपर जॉ में कितने होते हैं बेटा? अपर जॉ में कितने होते हैं? सिक्सटीन। लोअर जॉ में कितने होते हैं? सिक्सटीन। ये अडल्ट की बात हो रही है, बड़े लोगों की बात हो रही है, ठीक है। और बच्चों में ये दांत कितने होते हैं? बच्चों में ट्वेंटी एट परमानेंट टीथ होते हैं। फिर जब आप और बड़े होगे तो विजडम टीथ आ जाएगी, फिर विजडम टीथ को काउंट करके आपके भी थर्टी टू हो जाएंगे। ओके, Now structure of a tooth, दांत, यानी कि दांत होता कैसे, ये कैसे दिखता है हमें, वाइट कलर का तो दिखता है, है ना। तो ये होता कैसे, अंदर से कैसे होता है और कैसे, ऐसा माइंड में क्वेश्चन आता है। तो इसमें बहुत सारा, इस एक दांत में दिख रहा है आपको पिक्चर में, देखो कितने सारे नाम हैं। तो जो फर्स्ट वाला जो वाइट वाला पार्ट दिखता है आपको ऊपर ऊपर जो वाइट कलर का दिखता है वो क्या होता है, इनेमल होता है। जो उसके अंदर होता है वो डेंटाइन होता है। और फिर जो ये रेड रेड वाला दिख रहा है आपको, ये होता है पल्प। फिर गम, उसके बाद बोन, ये हड्डियाँ होती हैं उसमें। फिर है रूट कैनल, रूट कैनल। फिर है नर्वस एंड ब्लड वेसल्स, ये ब्लड वेसल्स। टूथ, ये है टूथ का स्ट्रक्चर, ठीक है। ऊपर वाले पार्ट को जो वाइट वाला रहता है उसको क्या बोलते हैं हम, इनेमल बोलते हैं, ठीक है। तो एक बार देख लेते हैं। The tooth is a hard strong bony structure. Hard होता है ये टूथ, हेयर की नहीं है हार्ड, ऑब्वियसली होता है। Now teeth are held in the mouth by gums, ये गम से हमारे माउथ में ऐसे अटैच रहता है। A tooth can, a tooth can be divided into two main parts. The white visible part of the tooth is called crown. जो वाइट कलर का ये जो ऊपर ऊपर दिख रहा है आपको, अभी आप स्माइल करोगे तो आपको वो वाइट वाला पार्ट दिखेगा, दिख रहा है दांत में, स्माइल करो, यस। तो ये जो वाइट वाला पार्ट है ये क्या है बेटा, क्राउन है। इसको क्या बोलते हैं हम, क्राउन बोलते हैं, ठीक है। The part that is under the gums and called the root. और जो अंदर ये गम्स अंदर की तरफ जो रहता है, जो हम, अ, रूट से जुड़ा हुआ रहता है, दिख रहा है ऐसे रेड रेड भी आपको दिखता है ना, तो अंदर वाले पार्ट को क्या बोलते हैं हम, रूट। ऊपर जो वाइट वाला दिख रहा है वो तो हमारे पास क्राउन है, ठीक है। और जो रूट ऐसे जुड़ा हुआ है, अटैच है हमारे जॉ में, ठीक है, हमारे ऐसे जबड़ों में जो अटैच है, यहाँ पे दिख रहा है ऐसे, इसमें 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 ऐसा वाला, तो ये क्या है, रूट है। The crown of each tooth is covered with a hard and shiny substance called enamel. तो जो क्राउन होता है यानी कि जो ऊपर वाला होता है, ये किससे कवर्ड है, इनेमल से, ठीक है, इनेमल से। That protects the inside of the tooth. अब इनेमल क्या करते हैं, ये एक ऐसा सब्सटेंस है जो आपके दांतों को प्रोटेक्ट करता है, ठीक है। Under the enamel is the dentine, और इनेमल के अंदर क्या होता है बेटा, डेंटाइन होता है, ठीक है। Now dentine के अंदर क्या है, पल्प है। अब ये किससे है कनेक्टेड, गम से, हमारे ऐसे जॉ में जुड़ा हुआ है, ठीक है। Now dentine protects the inner part of the tooth. Dentine क्या करता है, हमारे अंदर के दांतों, जो अंदर का पार्ट रहता है दांत का, उसको प्रोटेक्शन देता है। और इनेमल क्या करता है, इनेमल वो दांत को अंदर की साइड वो भी प्रोटेक्शन देता है। जो हमारे मुंह में दांत होते हैं ना, हमारे दांत, उसको प्रोटेक्शन देता है, ठीक है। Now dentine protects their inner part of the tooth called pulp, ठीक है। डेंटाइन इसको भी क्या करता है, प्रोटेक्ट, प्रोटेक्ट करता है। The pulp is a soft, pulp दिख रहा है सॉफ्ट, दांतों में ऐसा होता है हमारे, सॉफ्ट सॉफ्ट सा कुछ है, yes. It has nerve, nerve ending and blood vessels, blood vessels दिख रहा है आपको यहाँ पे। Blood vessels provide nutrition to the teeth, यहाँ से हमारे दांतों में न्यूट्रिशन जाता है। The pulp is attached to the root of the tooth, pulp किससे अटैच है, पल्प हमारे रूट से, ठीक है। यहाँ तक जा रहा है, दिख रहा है आपको, यहाँ से न्यूट्रिशन, इधर भी न्यूट्रिशन जा रहा है और फिर ये ऊपर तक। The root is under the gum, तो ये रूट कहाँ तक जा रही है, यहाँ, यहाँ तक जा रही है और फिर यहाँ से ऊपर सप्लाई करेगी, ये इससे अटैच है। दांत हमारा दिख रहा है यहाँ पे रेड रेड हमारे दांत में भी है ऐसा, देखना आप अपने दांत को ज़रा, ठीक है। तो यहाँ पर ये इससे अटैच्ड है। तो हमने अभी क्या-क्या देखा दांत में बेटा, ये जो अपर पार्ट रहता है इसको हम क्या बोलते हैं, क्राउन बोलते हैं, ठीक है। अब ये जो वाइट वाला आपको दिख रहा है इसके भी अलग-अलग नाम है, तो ये क्या है, इनेमल है। फिर इनेमल के नीचे क्या है, डेंटाइन है, और फिर डेंटाइन के नीचे है पल्प। तो ये जो वाइट वाइट वाला पार्ट दिख रहा है ये इनेमल का होता है, ठीक है। तो अभी हमने क्या देखा, अभी हमने देखा सेट्स ऑफ टीथ, ठीक है। टू सेट्स होते हैं सभी के, पहले, अ, प्राइमरी आते हैं, उसके बाद फिर परमानेंट आ जाते हैं। Okay, now after that wisdom teeth, wisdom teeth, फिर अब स्ट्रक्चर ऑफ टूथ, इसमें क्राउन ऊपर वाला जो वाइट पार्ट रहता है जो आपको दिखाई दे रहा है ऊपर वाला वाइट वाला, वो होता है क्राउन पार्ट, और उसके नीचे जो होता है गम से स्टार्ट होता है वो होता है रूट पार्ट। ओके, तो अब आप ये इसको और पढ़िएगा और देखिएगा। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye bye.